सुपरस्टार Ajay Devgan की आने वाली फिल्म raid का नया गाना रिलीज कर दिया गया है। इस फिल्म में Ajay Devgan एक ईमानदार इनकम टैक्स ऑफिसर की भूमिका निभाते हुए नजर आने वाले हैं। फिल्म के ट्रेलर को कुछ वक्त पहले ही रिलीज किया गया था और हाल ही में फिल्म के नए गाने Black Jama Hai को रिलीज किया गया है। इस गाने को देखने के बाद Ajay Devgan के रोल का अंदाज़ा आसानी से लगाया जा सकता है। फिल्म में Ajay Devgan की उस RAID को दिखाया गया है जो सबसे ज़्यादा लंबे वक्त तक चलती है। इस गाने के साथ साथ सभी इस फिल्म को भी काफ़ी पसंद करने वाले हैं। गाने की बात करें तो इस गाने को सुखविंदर सिंह ने अपनी आवाज़ दी है। गाने के लिरिक्स को इंद्रनील ने लिखा है। गाने के बोल और म्यूजिक कहानी पर सटीक बैठ रहे हैं। फिल्म का ये गाना Ajay Devgan और सौरभ शुक्ला के बीच की तकरार पर आधारित है, जिसमें अजय कहते हैं कि वो उनके घर से ब्लैक मनी लेकर ही जाएंगे और सौरभ उन्हें हर तरह से रोकने की कोशिश करते हैं। ये पहली बार नहीं है जब Ajay Devgan ऐसा दमदार किरदार पर्दे पर उकेरते हुए नजर आने वाले हैं। इससे पहले वो फिल्म सिंघम में पुलिस वाले का रोल भी निभा चुके हैं। Ajay Devgan की उस भूमिका को फैंस ने काफ़ी पसंद किया था और उसके बाद से एक बार फिर से सभी Ajay Devgan को उस तरह की भूमिका में देखना चाहते थे। फिल्म में Ajay Devgan और इलियाना के साथ सौरभ शुक्ला भी नजर आने वाले हैं। सौरभ शुक्ला फिल्म में विलन का किरदार निभाते हुए दिखाई देंगे। पहले रिलीज किए जा चुके ट्रेलर में दिखाया गया है कि Ajay Devgan इलाके के बाहुबली के घर RAID डालने जाते हैं।